नमस्कार, मैं हूं प्रगति वाजपेयी और आप देख रहे हैं पत्रिका डॉट कॉम। अमूमन मैं आती हूं और आपके सामने ऑटोमोबाइल सेक्टर से रिलेटेड कोई ज़रूरी बात या कोई ऐसी खबर आपको बताती हूं जिसका जानना आपके लिए बेहद ज़रूरी होता है। आज मैं आपको कोई खबर नहीं देने वाली हूं, बल्कि आपको एक किस्सा सुनाऊंगी। ये किस्सा भी कारों की दुनिया से जुड़ा हुआ है। ले चलती हूँ आपको सीधे 2008 में, जबकि Tata Nano लॉन्च हुई थी। जी हाँ, इस कार का इंतज़ार काफ़ी समय से किया जा रहा था क्योंकि रतन टाटा ने एक लाख रुपए में कार का सपना साकार होने की बात कही थी और यही वादा वो टाटा नैनो के साथ पूरा कर रहे थे। खैर, 2008 में इस कार ने जितनी सुर्खियां बटोरी, वक्त के साथ ही इसकी पॉपुलैरिटी और बिक्री दोनों कम हुई और 2018 में इस कार का प्रोडक्शन बंद कर दिया। यानी 2008 से 18 के बीच में जो हुआ, इस कार का जैसा सफ़र रहा, उससे हम सब वाकिफ़ हैं। लेकिन जो बात हमें नहीं पता वो ये कि आखिर टाटा नैनो को बनाने का ख्याल रतन टाटा के दिमाग में आया कैसे। Instagram पे एक पोस्ट वायरल हो रहा है और इसमें इस बात का जिक्र किया गया है कि किस तरह से उनको इंस्पिरेशन मिली इस कार को बनाने की, और वही बात मैं आपको बताने के लिए आई हूँ। इस Instagram पोस्ट में बताया गया है कि रतन टाटा ने कैसे मुंबई की बारिश में एक बार मोटरसाइकिल पर चार लोगों को सवार देखा और इस घटना को देखते हुए उनके दिल से आवाज़ आई कि उन्हें इन आम लोगों के लिए कुछ करना चाहिए, उन्हें ऐसे लोगों के लिए कार बनाने की ज़रूरत है जो महंगी गाड़ी नहीं खरीद सकते। और उसी वक्त उन्होंने निश्चय किया कि वो एक ऐसी कार बनाएंगे जो महज एक लाख रुपए में आएगी, यानी कि उन्होंने एक लाख रुपए में फैमिली कार बनाने का निश्चय किया और वही कार 2008 में टाटा नैनो के रूप में हमारे सामने आई। इस बारे में आगे बताते हुए रतन टाटा ने कहा कि जब 2008 में उन्होंने कार लॉन्च की उस वक्त उनकी कॉस्ट ज़्यादा हो चुकी थी, लेकिन ये कार उनके लिए महज एक प्रोडक्ट नहीं था। उनके लिए ऐसा नहीं था कि टाटा एक नई कार लॉन्च करिए, बल्कि ये उनके लिए लोगों से किया हुआ एक वादा था जो वो इस कार के साथ पूरा कर रहे थे। और यही वजह थी कि कॉस्ट ज़्यादा होने के बावजूद उन्होंने उस कार को एक लाख रुपए की रेंज में निकाला। और आखिर में मैं बस इतना ही कहना चाहूँगी कि भले ही टाटा नैनो सफल नहीं रही, उसका सफ़र बहुत जल्दी बंद हो गया, लेकिन इस कहानी के पता चलने के बाद हमें ये ज़रूर पता चलता है कि उद्योगपतियों में अगर रतन कोई है तो सिर्फ रतन टाटा हैं, जिनके लिए बिजनेस से कहीं ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है उनके शब्द, यानी उनकी क्रेडिबिलिटी। आज के लिए बस इतना ही। बाकी देश और दुनिया की तमाम बड़ी खबरों के लिए आप देखते रहिए पत्रिका डॉट कॉम।